ये वोट बेंग भूखे लोग मुस्लिम बेटियों के साथ बहुत बड़ा अन्याय कर रहे हैं तीन तलाग से जो नुक्सान होता है ना वो सरे बेटियों को होता ऐसा नहीं है इसका इस्तिलाम से समंध होता तो दुनिया का कोई मुस्लिम देश तीन तलाग खतम नहीं करता जो भी तीन तलाग के पक्षमे बाते करते हैं तीन तलाग की वकालत करते हैं ये वोट बेंग भुखे लोग मुस्लिम बेटियों के साथ बहुत बड़ा अन्याय कर रहे हैं अज़ा कुछ लोगों को लगता है कि पर ये तीन तनाख से तो सिर्फ महिलाओ कोई बात हो रही है तीन तनाख से जो नुकसान होता है न वो सिर्फ बेटियों को होता ऐसा नहीं है उसका दाइरा उससे भी बड़ा है आप सोचिए बहुत ही अर्मानों के साथ बेटी को शादी करकर के ससुराल भेजा हो और आण दस साल के बाद तीन तलाख कहकर के उसको कोई निकाल दे तो उस माबाप का क्या होगा जिसके घर में बेटी वापिस आती है उस भाई का क्या होगा वो भाई, पिता, सब उस बेटी की चिंता में इतने दुखी हो जाते हैं इसलिए तीन तलाख से सिरफ बेटीों को ही अन्याय होता है इतना नहीं पूरे परिवार तबा हो जाते हैं माता, पिता, भाई, सब दुखी हो जाते हैं और देखिए दुनिया के अनेक मुस्लिम बहुले देश इसका इसलाम से समन्ध होता तो दुनिया का कोई मुस्लिम देश तीन तलाख खतम नहीं करता मुस्लिम बहुले देश जहां पूरी तरह इसलाम राज्य है वहाँ भी तीन तलाख बंद कर दिया है मैं पर्षो हूँ इजिप्त में था, मिस्र में था मिस्र में इजिप्त में 90% से ज़्यादा सुन्नी मुस्लिमान समा जाए और इजिप्त में आज से 80-90 साल पहले तीन तलाख की प्रधा को समाप्त कर दिया हमसे 90 साल पहले अगर तीन तलाख इसलाम का जरूरी अंग है तो पाकिस्तान में क्यों नहीं होता भाई अगर तीन तलाख इसलाम का जरूरी अंग है तो इंडोनेशिया में क्यों नहीं होता अगर तीन तलाख इसलाम का जरूरी अंग है तो कतर, जॉर्डन, सीरिया, बंगलादेथ ये तो सारे मुस्लिम बस्ती वारे देश है वहाँ पर उनको मन क्यों कर दिया मैं समझता हूँ कि मुसल्मान बेटियों पर तीन तलाक का फंदा लटका कर कुछ लोग उन पर हमेशा अत्याचार करने की खुली छुट चाते है यही लोग तीन तलाक का समर्थन भी करते है और मैं जानता हूँ कि इसलिए ही मेरी मुसलिम बेटियों मैं जब भी जहां जाता हूँ वो भाजपा के साथ कड़ी रहती है मोदी के साथ कड़ी रहती है